Hello dear students, how are you all? All are fine? I am sure you are fine. So let us now begin new exercise 11.2। इसमें हम सीखेंगे एक एक्सटर्नल पॉइंट से गिवन सर्कल पर कैसे दो टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, यानी एक बाह्य बिंदु से एक वृत्त के ऊपर दो स्पर्श रेखाएँ हम ड्रॉ करना सीखेंगे। ठीक है बच्चों, बहुत अच्छी बात। तो उसके पहले आपको एक चीज मैं ये बताना जरूरी समझूंगा कि आप एक लाइन सेगमेंट आपको अगर दिया होगा, उस लाइन सेगमेंट को आप परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट कैसे करेंगे, यानी how to draw a perpendicular bisect of the given line segment. Hindi में बोलूं, एक रेखा खंड का लंब समद्विभाजक कैसे खींचते हैं। एक रफ टाइप समझा दो फटाफट, उसकी जरूरत पड़ेगी। आपको आता है, हमसे कुछ बच्चों को कुछ को नहीं आता। तो मान लो ये ए बी एक लंब सम, ए बी एक रेखा खंड है, ए बी एक लाइन सेगमेंट है, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे करते हैं। कुल मिला के मेरा मकसद है कि इसमें मिड पॉइंट कैसे ढूंढते हैं, मध्य बिंदु कैसे पता करते हैं। तो आप इस बी को सेंटर ले लो, यानी जो कंपास का लोहे वाला भाग है इसमें सुई घुसा दो और आधे से ज़्यादा उसका मुंह खोल दो, ठीक है ना। फिर एक चाप ऊपर एक चाप नीचे। इंग्लिश में with B as centre taking radius more than half of A P, two arcs are drawn, एक इधर एक इधर, ठीक है। Same radius with A centre, two arcs are drawn here. अब आप इसको ज्वाइन करेंगे, this P Q is perpendicular bisector, यानी अब ये जो पॉइंट है इनको मिलने वाला point of intersection, this M is the mid point. समझ में आया, एम मिड पॉइंट है, इसकी इसमें जरूरत पड़ेगी। अब मैं आपको समझा दूं कि एक ये सर्कल दिया हुआ है विद सेंटर ओ, इसको ध्यान से समझना, एंड बाहर एक पॉइंट दिया है पी, इस पॉइंट पी से हम एक्सटर्नल, एक्सटर्नल पॉइंट पी है बाहर है, इससे हम दो टेंजेंट ड्रॉ करेंगे। तो ऐसा मत सोचना कि आपने सीधा रखा इसके चिपका के कर दिया, वैसे आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। तो इसका सबसे पहले मैं इसको आराम से करा देता हूँ। उस गिवन पॉइंट को सेंटर से ज्वाइन कर दो, इस पॉइंट को सेंटर से मैं आपके सामने करा रहा हूँ, आप इसके लो आप भी करो, ठीक है, स्लो मोशन में आप भी करते रहिएगा, ठीक है। Take scale and join centre and that point P, ठीक। तो ओपी जो कंस्ट्रक्शन में लिखवा दूं, कंस्ट्रक्शन ये एक साथ करेंगे, ठीक है, एक साथ करने कोई दिक्कत नहीं, ये एक साथ लिख पहले इसको कंप्लीट कर देते हैं। फिर ओपी का मिड पॉइंट हमें ढूंढना है, mid point M of A OP is taken. तो मिड पॉइंट के लिए क्या करना, वही कहानी, आप कंपास यूज करेंगे, यहां रखा, ठीक है, इधर एक आर्क ड्रॉ किया, इधर भी आर्क ड्रॉ कर दिया, ठीक है। P and centre and same radius, two arcs are drawn here. तो हमें इसको जब ज्वाइन किया है ऐसे ही करना है, तो ये तो मैं उससे कर रहा हूं बिना कंपास के, तो ये थोड़ा मुझे मिड पॉइंट लगा नहीं, तो मैंने पी को इधर खिसका दिया, दिस पॉइंट एम, तो mid point M is taken. तो ये लिखवा दो, कोई दिक्कत नहीं। पहला क्या किया आपने, OP is joined, active sentence से बढ़िया है पैसिव सेंटेंस लिखिए, ठीक। Number two, I have to change the marker, no problem. Number two में मेरे प्यारे बच्चों, this is working और not, no this is not working. Okay, let me put the some ink. Okay, तो mid point M of OP is taken, ये लिखना, इतना मत करना कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया, वो नहीं करना, ठीक है। आप एक्टिव सेंटेंस लिख सकते हैं, join OP, take mid point M of OP, ये भी कर सकते हैं, बट पैसिव सेंटेंस थोड़ा अच्छा रहता है अगर आपको एक्टिव पैसिव आता है तो, ठीक है। अदरवाइज मैं सोच रहा हूँ आपकी किसी दिन एक्टिव पैसिव की एक क्लास ले लूँ, ठीक। सो मिड पॉइंट लिया, फिर एम को सेंटर मानना, अब एम को सेंटर मान के एक circle ड्रॉ करना, ठीक है, with M as centre and O M as radius. Radius चाहे ओ एम ले लो चाहे ओ पी एम ले लो, एक ही बात है। तो ये आप ड्रॉ कर लेना सेंटर circle. अब मैं इसको करूंगा आराम से, मुझे अभी ज़्यादा इसमें रफ टाइप का कर रहा हूँ, ठीक। आप कंपास लेके करना, ठीक है बच्चों, ऐसा ऊपर से दिख रहा है, दिखने ला नहीं दिखने ला। सेंटर एम लिया, एक आपने circle ड्रॉ किया, ये circle मान लो गिवन circle को ए और बी पे इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है, ओके। यहां लिख दूं with M as centre, OM as radius, OM as radius, a circle is drawn, a circle is drawn to intersect given circle at A and B. Okay, अब join AP या join PA and PB, join PA and PB, बस PA and PB को ज्वाइन कर दो। PA and PB are required tangents, बस और कुछ करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। PA and PB को ज्वाइन कर दो। एक बार फिर से बोल दूंगा मैं आपको, फिर आप तो एक्सपर्ट हो जाएंगे, माहिर हो जाएंगे इन चीजों में। P को ऐसे ज्वाइन करो, ये एक PA tangent बन गया। P को B से ज्वाइन करो, ये लो, ठीक है। PA and PB are required tangent. मैं फिर से बता देता हूं, चार स्टेप कुछ नहीं है, आपको बाहर वाला पॉइंट को सेंटर से ज्वाइन करना है। फिर नंबर टू में इस जो सेंटर को ज्वाइन किया, ओपी बन गया, ओपी का मिड पॉइंट आपने ले लिया। फिर एम को सेंटर लिया, ओएम को रेडियस लिया, एक सर्कल कंप्लीट किया। ये जो सर्कल है गिवन सर्कल को ए और बी पे काटेगा। पीए और पीबी को मिला दो और P and PB are required tangent. बस इतना आसान है ये। 11.1 से ये एक्सरसाइज इजी रहेगी, ठीक है। अब करते हैं एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चन करते हैं। एक्सरसाइज में पांच छह क्वेश्चन हो गए 11.2 के। Let us take question number 1 first. दिख रहा नहीं दिख रहा है? अभी नहीं दिख रहा थोड़ा सा, अब देख लो, diagram was not visible slightly. ये स्टेप लिख लो आप फटाफट। Question number 1 of exercise 11.2 ये रहा आपके सामने। Draw a circle of radius 6 centimeter from a point 10 centimeter away from its center. Draw the pair of tangents to the circle and measure their lengths. आप मेजर करना स्केल से, फिर भी मैं आपको बता दूंगा कितना होगा ये। सो, सबसे पहले तो आप 6 सेंटीमीटर का एक सर्कल ड्रॉ करना विद सेंटर हो, ठीक है। 6 सेंटीमीटर स्केल खोलना करना। Take an external point P, इसको P ले लेना। कितना, कितना दूर लेंगे? 10 सेंटीमीटर। तो ये 6 तो ये हो गया, आपको ये आधे से थोड़ा कम होगा, मतलब डबल से थोड़ा कम होगा। उसके बाद ओपी को ज्वाइन कर दो, बात समझ आ गई? फिर वही कहानी, ठीक है, स्टेप लिख दूं आपके सामने, चलिए स्टेप मैं बाद में लिखवा दूंगा। अब ओपी का मिड पॉइंट ले लो, देखो ये 6 और ये पूरा 10 है, तो ये 4 है, तो मिड पॉइंट लगभग यहां से गुजरेगा। समझ में आया नहीं आया? तो अब मैं आपको ऐसा करना, ऐसा कहानी कर देना, ठीक। ओ को सेंटर लिया, रेडियस आधे से ज्यादा ले ली, ये कर दिया। पी को सेंटर लिया है, ओके। फिर इसको ऐसे डॉटेड लाइन से मिला दो। This is midpoint M of OP. OP. M as center, radius OM लो या PM लो, कंप्लीट ए सर्कल, यानी M को केंद्र मानो और OM जितना त्रिज्या लेकर के एक वृत्त पूरा करो। ये वृत्त पूरा किया आपने। अब ये पे वृत्त को गोल गोल बनाना, सर्कल को गोल बनाना, कंपास लोगे तो अच्छा बनेगा आपका। ये काफी अच्छा बन गया। ये पॉइंट में अगर ए दे दूं, ये पॉइंट में पी दे दूं, ठीक, सॉरी ए और बी, फिर पी ए और पी बी को ज्वाइन कर दो, वही कहानी बनेगी। पी ए एंड पी बी को ज्वाइन कर दिया, पी ए और पी बी को मिला दिया, बस P A and P B are required tangents. अब मैं इसका स्टेप्स लिखवा देता हूं आपको सुंदर अक्षरों में। अब ये स्टेप देखिए आप, जस्ट सीधे स्टेप्स नाउ। आपका इंग्लिश लैंग्वेज थोड़ा डिफर हो सकता है, बट मीनिंग वही रहेगा, आपको लिखना जरूर है। With O as center, radius 6 cm, a circle is drawn. Okay, an external point P 6 cm away from circle, 6 centimeter away from center is taken. Okay, OP is joined, OP को ज्वाइन कर दिया। Mid point M of OP is taken. With M as center, OM as radius, a circle is drawn. To intersect given circle at A and B, join PA and PB. PA and PB are required tangents. ये लिख लेना आप, डायग्राम थोड़ा अच्छा बनाना, इससे भी अच्छा बनाने की कोशिश करना। और ये तो चलता है स्टेप्स है ना, थोड़ा आप, आप लिख देना, कुछ नहीं है। सर्कल ड्रॉ किया, इतना सेंटर, वो सेंटर ओवर इतना रेडियस का, वो पॉइंट पी उतना दूर ले लिया छः दस सेंटीमीटर का, वो this is ten C M away, ten C M, ten centimetre away.
ठीक है, एंड ओपी को ज्वाइन कर दिया, एम मिड पॉइंट ओपी का ले लिया, ठीक है, एक सर्कल ड्रॉ कर दिया ओम ओ एम के जितना रेडियस लेके, वो सर्कल दोनों, ये दोनों सर्कल जहां करते हैं उनका नाम ए और बी दे दिया, पी ए और पी बी को ज्वाइन कर दिया, वो हमारे टेंजेंट्स हो गए। सवाल नंबर दो देखते हैं, इसको लिख लो आराम से, लिख लो लिख लो लिख लो। अब ये सॉरी उसमें एक रह गया था मेजर इट्स लेंथ, ठीक है, मैं लेंथ ये अभी इसको मत पढ़ना, ठीक है, पहले वाला डायग्राम है क्वेश्चन नंबर वन का भी, this is question number one only. What happened here, आपको बोला था इसका लेंथ पता करो, मैं बताऊं कैसे, आप स्केल से मेजर कर लेना, आपका लगभग कितना आए मैं बता देता हूं। ये रेडियस कितना था, रेडियस सिक्स था, और ये सॉरी रेडियस सिक्स था, ये एंगल 90 डिग्री, ये, ये आपका टेन था। अब पाइथागोरस से आप पता कर सकते हैं ten square minus six square, this P A square कितना होगा, P A is the perpendicular, P A square equal to ten square minus six square, तो आपका सिक्सटी फोर हो जाएगा। तो पी ए हमारा सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट लगभग आठ होगा। आपका सेवन पॉइंट नाइन आए तो चलेगा, एट पॉइंट वन भी चलेगा, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा चलता है, एग्जैक्ट आए तो भी बल्ले बल्ले, अदरवाइज सेवन पॉइंट नाइन एंड eight point one भी चले चले, ठीक है। ये वेरिफिकेशन आप आराम से कर सकते हैं, ठीक है, बिकॉज आपको पता है कि रेडियस का और टेंजेंट के बीच में एंगल 90 डिग्री होता है। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन का measurement of length of the tangent. Now this is question number two here for you. Constructed, अंग्रेजी देखना इसकी, constructed tangent to a circle of radius four cm from a point on the concentric circle of radius 6 centimeter and measure its length. Also verify, ठीक है ना, इसके लेंथ को वेरीफाई करना है। प्यारे बच्चों, इसमें आपको कई बार लगता है कि दो लंबे लंबे सेंटेंस दे रखे इंग्लिश ग्रामर के दो लाइनों का, और एक्चुअली ठीक है ना, तो यहाँ पे इसको पढ़ने में या क्वेश्चन को समझने में कई बच्चों को दिक्कत आती है। ऑर्डिनरी स्टूडेंट्स की बात करो, सबको नहीं। हिंदी में भी क्वेश्चन दिया होगा एग्जाम में आपको, ये हिंदी मीडियम में भी क्वेश्चन दिया होगा क्वेश्चन पेपर में, जिनको इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे आई एम श्योर उनको हिंदी भी आती है, तो अगर आपको समझने में दिक्कत आ रही है यार ये क्या कह रहा है, क्या दिया हुआ है, तो आप एक बार हिंदी का क्वेश्चन पेपर भी पढ़ लो, उसमें क्या पता आपको समझ में आ जाए, ठीक है। अच्छा, अब आपको मोटे मोटे इतना तो पता चल रहा है कि concentric circle, concentric circle means having same centre आपको पढ़ाया था, concentric circle means having same circle centre, concentric पढ़ाया था प्रीवियस एक्सरसाइज में, कंसेंट्रिक, ठीक है ना, सर्कल का मत, concentric circle means okay circles with same centre या सर्कल्स हेविंग, ये पढ़ लो थोड़ा, सर्कल्स हेविंग सेम सेंटर, ठीक है, दोनों का सेंटर सेम ही होगा। जैसे मान लो ये एक सर्कल, इसका सेंटर ये हो गया, दूसरा सर्कल ये हो गया, तो ये सारे सर्कल कंसेंट्रिक सर्कल है। एक पानी में, शांत पानी में अगर आप पत्थर पटको तो बहुत सारी वेव्स बनेगी, वो सारे सर्कल कंसेंट्रिक सर्कल है। हिंदी में संकेंद्रीय वृत्त, संकेंद्रीय वृत्त, ठीक। अब इतना तो पता चल गया कि दो सर्कल बनाना है, एक चार सेंटीमीटर का रेडियस का और एक छह सेंटीमीटर का, ठीक है। फिर क्वेश्चन को वापस पढ़ा तो आपको, ठीक है। तो पहले दो सर्कल बनाइए, सेंटर सेम रखना, चार सेंटीमीटर रेडियस एक का लेना, दूसरे का रेडियस छह सेंटीमीटर लेना। बनाइए पहले, बनाइए, देखे दो सर्कल बनाइए, ये देखो दो सर्कल बन गए। ये वाला अभी रहने तो पुराने वाला मत लिखना, ठीक है ना। तो two circles with centre O, concentric circle, एक का रेडियस फोर सेंटीमीटर, दूसरा का रेडियस सिक्स सेंटीमीटर। अब पढ़िए वापस, consider tangent to a circle of radius four C M, जो फोर सेंटीमीटर का जो छोटा सर्कल है उसके ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करना है। कहां से करना है? From a point on the concentric circle, यानी जो कंसेंट्रिक सर्कल है ऑफ रेडियस सिक्स, यानी बड़े वाला सर्कल के ऊपर कोई एक पॉइंट ले लो, ठीक। इस पॉइंट को मैं पी कर दूं, अब पी को ओ से ज्वाइन, यानी from P you draw the tangent, P से आप इस पे ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, ओके। तो अब इसको क्या करेंगे, यानी कुल मिला के आप अभी सब कुछ भूल जाओ, सब कुछ भूल जाओ, छोटा सर्कल याद रख लो और एक पॉइंट पी याद रख लो और बड़े सर्कल को भूल जाओ, भूल जाओ कि बड़ा सर्कल भी कभी इस दुनिया में था, ठीक है। फिर सेम प्रोसीजर, इसका मिड पॉइंट ले लो, ओपी का मिड पॉइंट ले लो, ऐसे दूर रखना, ऐसे करना, एम मिलेगा आपको, एम को सेंटर ले लो, एम एज सेंटर, ठीक है, and O M as radius, एक सर्कल ड्रॉ करना, वो सर्कल जहां छोटे वाले सर्कल को काटता है उनका नाम ए और बी रखना, पी ए एंड पी बी को ज्वाइन करना, ठीक है। इतना कर दो, फिर मैं स्टेप लिखवाता हूं। चलिए आप करिए एक सौ देखें, ये वाले ओपी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया है, यानी इस बाइसेक्टर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ओपी को एम पर काटता है। तो मिड पॉइंट एम, यहां पे मैं two concentric circles of radii four C M and six C M are drawn. Point P is taken on larger circle anywhere, आप यहां यहां कहीं भी ले सकते हैं।
OP is joined, mid point M of OP is taken. तो अभी ले लिया। फिर M as centre, with M as centre, C ये नीचे वाली लाइन मेरे पहले वाले की काम आ गई। OM as radius, a circle is drawn to intersect given circle at A and B. उसके बाद सेम है, join P A and P B. यहाँ पे ये आपको ए मिलेगा, यानी यहाँ से आपको करना है इस छोटे वाले पे, तो ये पॉइंट ए ले लो, ये पॉइंट बी ले लो, फिर पी ए और पी बी को ज्वाइन कर लो स्केल से, पी ए एंड पी बी को आप ज्वाइन कर लो। ठीक है बच्चों, अब आप इसकी लेंथ को मेजर करना स्केल से, जितना आ रहा है देखना कितना आ रहा है, इसका रेडियस कितना है। ओके, अब, अब मैं बताता हूँ आपको, ये रेडियस कितना है, how much radius, छोटे वाले का चार है और ये छः है। अब मैं बताऊँ, देखो मैं बताऊँ आपको कैसे, ये छोटा circle रेडियस आपकी चार हो गई, ठीक है, और वो पॉइंट कितना दूर है, the point is six centimetre away, तो ये आपका 90 डिग्री एंगल बनेगा, this angle will be 90 degree. Okay, ये 90 डिग्री है, वो 6 है, तो ये कितना होगा, ठीक है ना। अब आप पाइथागोरस से भी कर सकते हैं, बट ये मेजर करना और क्या, ठीक है, वेरीफाई करना, वेरीफाई करना कैलकुलेशन से। ये कितना, this is P A O, ठीक है। आपको जनरली एग्जाम में इतने आता draw the tangent. So how much is P A, P A square will be, P A कितना हो जाएगा, P A square will be छः स्क्वायर, छत्तीस माइनस सोलह, that is twenty. So P A कितना बनेगा, रूट ट्वेंटी बनेगा। Root twenty means it will be four point four five, approximate four point four five centimetre होगा, ठीक है ना, four point four five C M approximate आपका चलेगा, ठीक है। ये सब आपको समझा रहा हूं, आप मेजर करेंगे लगभग उतना आएगा, ऑल राइट, <coughs> ठीक, क्योंकि छत्तीस माइनस सोलह बीस, ठीक है, because this is right triangle, ये हाइपोटेन्यूज है, ये एक रेडियस है, और ये 90, इसमें P A and O A के बीच में 90 डिग्री एंगल है, आप मेजर कर लेना, ओके, बहुत अच्छी बात। ये सब करने की जरूरत नहीं, वे-, हाँ, वेरी, वेरीफाई ऐसे करना, take this one, P A square will be very, this is verification, बाद में लिख लेना, बट एग्जाम में आपके आता नहीं है वेरिफिकेशन करना, you must know how to draw the tangent. Okay, इसको लिख लो पहले। क्वेश्चन नंबर 3 पढ़िए, I am reading out the question from you, the book. Draw a circle of radius 3 C M. तो मैंने ये रेडियस 3 सी एम का circle आपके लिए ऑलरेडी कर दिया, उसके बाद पढ़ते हैं।
Take two points P and Q on one of its extended diameter, यानी एक डायमीटर आप एक्सटेंड कर दो, बढ़ा दो, उसके ऊपर दो पॉइंट लीजिए P and Q each at a distance of seven C M from its centre, यानी उसके केंद्र से प्रत्येक पॉइंट सात सेंटीमीटर दूर होगा। तो मैं इसको आपको कर, फिर आपको बताता हूँ। ये अभी तीन सेंटीमीटर का है तो सात सेंटीमीटर दूर लेना इससे, ओके, सेवन सेंटीमीटर दूर लेना, एक्सटेंडेड डायमीटर, डायमीटर एक्सटेंड कर दिया, बढ़ा दिया, ये लो, ठीक है। थोड़ा इसको आगे कर देता हूँ, ये तीन है और पूरा सात है तो ये तीन से थोड़ा ज्यादा करना इसको, ठीक है, ओके, ऑल राइट। क्या लिखा, take two points P and Q and extended diameter. तो ये पॉइंट में पी ले तो आपको दिखेगा नहीं बोर्ड पे, मैं थोड़ा एडजस्ट करूंगा वापस। This is Q again, this one is Q, ठीक है, उधर पी उधर क्यू, मैं देखता हूं पहले विजिबल और not visible नहीं, पी विजिबल नहीं है, थोड़ा सा घुमा दे, ये लो, no point P is visible to you. Now each at a distance of seven C M, यानी ओ से पी तक सेवन और ओ से क्यू तक सेवन सेंटीमीटर है और circle का रेडियस थ्री सेंटीमीटर है। Okay, draw tangent to the circle from these points, ठीक है, आपको कुछ नहीं करना है, पी से फ्रॉम पी, अभी आप बिल्कुल वैसे करना पहले की तरह, ओपी का मिड पॉइंट लेना, ठीक है, ओपी का मिड पॉइंट लेना, ऐसा यहाँ एम या मिलेगा, एम को सेंटर लेना, एक circle ड्रॉ करना, वो circle यहाँ पे ए और बी पे कटेगा, फिर पी और पी बी को ज्वाइन करना, वही काम इधर से भी करना, सेम काम इधर से ही करना है, ठीक है। Similar job must be done from this side, यानी ओ क्यू का मिड पॉइंट ले लो, ठीक है, और उसका एन ले लो, मिड पॉइंट एन दे देना, फिर एन को सेंटर मान के ओ एन जितना रेडियस लेना या ओ क्यू जितना रेडियस लेना, एक circle ड्रॉ करना, वो circle इसको जहां काटेगा उनका नाम कुछ और दे दो, ए बी सी डी दे दो, C Q and D Q को ज्वाइन कर दो, D Q C Q will be our tangent, और इधर पी ए पी बी, यानी चार टेंजेंट बनेगी, ठीक है। मैंने जो बोला अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ, करेंगे बहुत अच्छी, आप इसके लेके करो, ये देखो अभी कर दिया, ये तो आपने कर दिया I am sure, ठीक है। ये वो सेंटर था और ये आप थ्री सेंटीमीटर पे लिख सकते हैं कहीं, you can write three, this is three C M right here, और ये पूरा सेवन है यहाँ से यहाँ तक। एम इसका मिड पॉइंट आया और एन इसका मिड पॉइंट आया। एम को सेंटर माना, ओ एम जितना रेडियस लेके एक circle ड्रॉ कर लिया, वो circle ए और बी पे काटा। सिमिलरली एन को सेंटर मानना है, ओ एन जितना रेडियस लिया एंड एक circle ड्रॉ किया, वो circle गिवन circle को सी और डी पे काटा।
पी ए पी बी को ज्वाइन किया, सी क्यू सी डी को join, C Q D Q को ज्वाइन किया। So P A P B C Q C D are required tangent. अभी आप यहाँ लिख सकते हैं circle, okay, you can write down, video को पॉज करके इसको लिख लो, कॉपी कर लो फटाफट, ठीक है। जो आप कर रहे हैं वही लिखना, स्टेप्स थोड़ा बहुत लैंग्वेज इधर उधर होता चलता है, आप पैसिव वॉइस लिखिए, एक्टिव वॉइस लिखिए, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। चलिए इसको लिखो फटाफट, वीडियो को पॉज करके अपनी नोटबुक में सॉल्यूशन कंप्लीट करके रखना, ये मैं आपसे कई बार बोला हूँ, बोलता भी रहूंगा। क्वेश्चन फोर देखिए प्यारे बच्चों, ठीक है, ये तो पुराना कहानी, दिस इज ओल्ड स्टोरी, नहीं करना इसको, ओके, ये नहीं पढ़ना। क्वेश्चन देखिए ऊपर बोर्ड पे, fourth question, draw a pair of tangent to a circle of radius 5 cm which are inclined to each other at an angle of 60 degree। यानी एक circle के ऊपर आपको एक circle दे रखा रेडियस 5 सेंटीमीटर का, मतलब मैं पहले समझा देता हूं आपको, ये 5 सेंटीमीटर रेडियस का आपको circle दे रखा है। अब आपको ये बोला नहीं कि वो पॉइंट कितना दूर है, कहीं नहीं बोला गया। आप यहां पे टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, वो टेंजेंट आपस में 60 डिग्री पे झुके होंगे, समझ में आ रहा है ना। The tangents are inclined each other at 60 degree. ये दो टेंजेंट हो गए, मान लो these are the two tangent, ठीक है। ये दो टेंजेंट ऐसे होंगे, इनके बीच का एंगल 60 डिग्री होगा, वो वाला वो एंगल 60 डिग्री होगा। अब आप कैसे बनाएंगे बताइए, तो मैं थोड़ा इसको समझा दूं, यहां दिक्कत होता बच्चों को। रफ स्केच बना रहा हूं, ये आपने बना दिया, सेंटर वो ले लिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं, आपको आधा नंबर मिल भी गया। अब हमें नहीं पता वो पॉइंट यहां होगा, यहां होगा, यहां होगा। हमें कई बार को 100 बार, 100-200 बार करेंगे तब पता चलेगा यार 60 हो रहा है। जितना नजदीक आएगा एंगल बड़ा हो जाएगा, दूर जाएगा एंगल छोटा हो जाएगा। तो अब एक काम करना, कहीं से ओ को कहीं से इसको ज्वाइन कर दो आप, यानी ओ ए और ओ बी, आप ओ को A, A can be taken here also, A ऊपर भी आप ले सकते हैं, इसको ज्वाइन कर दो, ठीक है। फिर यहां पे देखो मैं बताऊं, ये जो दो एंगल होते हैं ना, मैंने आपको बताया था 11.1 एक्सरसाइज में, इस एंगल का इस एंगल का सम 180 डिग्री होता है, समझ आया? This and this, these two angles are supplementary, ये एंगल ये कोण संपूरक होते हैं। तो हम क्या करेंगे, वहां पे 60 तो हमें नहीं बनेगा, लेकिन यहां पे एक रेडियस को ज्वाइन करेंगे, वहां पे ये 60 है ऑलरेडी, 60 इसको चाहिए ना, ये पड़ा, तो 180 में से माइनस कर दो, यानी यहां पे 120 एंगल बना देंगे, ठीक है। सो एक एंगल यहाँ 120 का बनाइए, 120 आप लिख देना इसके। उसके बाद क्या करना, वो टेंजेंट होगा, टेंजेंट का रेडियस के साथ कितना एंगल बनता है, 60 डिग्री। तो from at point A just draw the tangent, यानी making angle 60 degree, sorry making 90 angle आप बनाइए इसको, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिक आपका बन, ये 90 90 बना देना और वो ऑटोमेटिक आपका 160 बन जाएगा। समझ आ रहा है? ये चीज़ मैं, मैं फिर से बता देता हूँ। एक सर्कल ड्रॉ कर लो गिवन रेडियस का 5 सेंटीमीटर का, ए पॉइंट कहीं ले लो, लो ज्वाइन ओ ए, फिर at centre make an angle A O B equal 120 degree, bracket में लिखना 180 माइनस 60, at A and B draw tangents, ठीक है, या 90 डिग्री एंगल बना देना, ओके। तो ये पॉइंट आपको हो जाएगा। इस तरह से आप करेंगे। ये मैं आपको बाद में लिखवा दूंगा, आप पहले बनाइएगा, फिर वीडियो को पॉज करके आप अपना कंस्ट्रक्शन मैच करना मेरे साथ। Okay, now see this construction. 5 centimetre radius का आपने सर्कल ड्रॉ कर लिया, ओ को ए से ज्वाइन कर दिया, फिर क्या, take any point on, on circle, join it, take any point A on circle, ठीक है, join it with centre O, construct angle A O B equal 120। 120 क्यों बनाना, because 180 माइनस 60, because इसका, इसका एंगल का सम होता है आपका 180 degree. At A and B draw tangent to intersect each other at P, P and P B are equal tangent. ये आपका क्वेश्चन नंबर 4 था, कोई दिक्कत नहीं, काफी इजी था। चलते हैं, इसको पहले लिख लो आप आराम से, जस्ट कॉपी कर लो, वीडियो को पॉज कर लिख लो इसको। Now see question number 5, draw a line segment AB of length 8 centimeter. Taking A as center, draw a circle of radius 4 centimeter and B as center, draw another circle of radius 3 centimeter. Construct tangents to each circle from center of the other circle. यहां पे आपको क्या करना है, ए बी एक 8 सेंटीमीटर का ड्रॉ करना है, ठीक है। ए को सेंटर लो और 4 सेंटीमीटर रेडियस का आप सर्कल ड्रॉ कर दो, बी को सेंटर लो या 3 सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ कर दो। अब consider tangent each circle from centre of the other circle, यानी इसके सेंटर से इस पे टेंजेंट ड्रॉ करना है और इसके सेंटर से इस पर टेंजेंट ड्रॉ करना। मतलब from A draw tangents to this circle, from B draw tangents to this circle. समझ में आई कैसे बनेंगे टेंजेंट्स? ये दो टेंजेंट्स हैं मान लो, तो ए से बी से ऐसे टेंजेंट बनेंगे, ऐसे बनेंगे बी से, ठीक है, समझ में आ रहा है, और ए से ऐसे बनेंगे। अब मैं बताऊं कैसे करेंगे आप इसको, आपको आता है I am sure.
तो आपको अगर बी पर ए से करना, सॉरी इस सर्कल पर ए से अगर टेंजेंट ड्रॉ करना है तो मेरे प्यारे बच्चों आप क्या करते थे, देखो आप पहले थोड़ी देर के लिए इधर वाले इस सर्कल को भूल जाओ। मान लो पॉइंट ए यहाँ पे है और बी यहाँ पे है, आपको आता है फिर भी मैं बता रहा हूँ, इस सर्कल हो गया। आप क्या करते हैं, ए बी को ज्वाइन किया तो ऑलरेडी ज्वाइन किया हुआ है। फिर क्या करेंगे, ए बी का मिड पॉइंट लेना है तो मिड पॉइंट आप लेंगे, इस सर्कल को भूल जाओ, take mid point of A B. तो ए बी देखो ये पूरा आठ है, ये चार है, तो वो आपका मिड पॉइंट है ना, यहाँ पे ही होगा, ठीक है। फिर भी आप चाहते हैं रूल के मुताबिक तो मिड पॉइंट यही होगा, आपको शो करना होगा ऐसे, ठीक है, ऐसे ऐसे शो कर देना। कंपास यूज करेंगे तो आपका जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है वो इस सर्कल को टच करता हुआ निकलेगा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। इसका नाम एम दे देना, दिस इज एम। फिर क्या करते हैं, with M as centre draw and A M as radius या B M as radius draw another circle. एक फिर एक सर्कल ड्रॉ करेंगे, ये बात समझ में आई ना। अब आप इसे सर्कल ड्रॉ करो, फिर एक टेंजेंट ड्रॉ करके दिखाइए मुझे, just draw the circle, okay. तो with M, M as centre and B M as radius draw a circle. ये सर्कल अब आपको इन पे दोनों सर्कल को कहां पे कटता है, ए बी तो ये पी क्यू आर एस कर दो, to intersect given circles at P Q R and S, समझ में आया। Join A R A S and B P and B Q, ये बात समझ आ रही है ना। Join A R S B P and B Q में ज्वाइन करने के लिए I will need some scale. A R S joining अच्छे से करने का, ए आर एस, फिर देखो फ्रॉम ए टेंजेंट हो गया A R and A S, from B tangent क्या होगा, ये B P and B Q, okay. अब आपको स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखना है। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन आपने पहले क्या काम किया वो तो आपको समझना। ए बी एट सेंटीमीटर का आप लिखना, draw A B, draw line segment A B equal eight centimetre.
Taking A centre, taking A and B as centers, draw circles of radii 4 centimeter and 3 centimeter respectively. Take midpoint M of AB with M as center, BM as radius, construct a circle which intersects given circles at P, Q, R and S. Join AR, AS, BP and BQ. Last में लिखना AR, comma AS, comma BP, comma BQ are required tangents. ये आप लिख लो, मैंने जो बोला वो लिख लो, ठीक है, या फिर मैं आपको लिख के देता हूँ। Now write these steps of construction. Draw AB equal to 8 cm with A and B as centers. Draw circles of radii 4 cm and 3 cm respectively. Take midpoint M of AB with M as center, BM as radius. Draw a circle to intersect given circles at P, Q, R and S. Join AR, AS, BP and BP, B, Q and BP and BQ. These are equal tangents. Just note कर लो इसको पॉज करके, ये सारा लिख लो आप। Question 6, let ABC be a right triangle where AB equal to 6, BC equal to 8 and angle be 90 degree. BD is perpendicular from B on AC. A circle through B, C and D, B, C and D is drawn. ध्यान रखना बच्चों, construct tangents from vertex A to the circle. यानी ये मैंने अभी देखो आपको एक राइट एंगल मैंने आपके लिए बना दिया। अब आप कंपास और वो यूज करेंगे तो एग्जैक्ट बनेगा आपका। स्केल यूज करना, this is 6 cm, this one is 8 cm, okay. Then from B you draw a perpendicular to AC और उसका नाम देना डी। तो मैं अभी ऐसे मेरे हिसाब से देता हूँ, लेकिन परपेंडिकुलर कैसे ड्रॉ करना पता है? आप यहाँ कंपास रखना और यहाँ पे आर्क ड्रॉ करना, ठीक है, आर्क ड्रॉ करना, तो वो आर्क यहाँ दो पॉइंट पे कटेगा। बात विजिबल है नहीं? देखो किसी पॉइंट से किसी लाइन सेगमेंट में परपेंडिकुलर ड्रॉ करना, मैंने आपको बिगिनिंग बताया था कैसे। सपोज दिस इज लाइन और ये हमारा पॉइंट बी है, तो बी से आप क्या करना, एक आर्क काटना इसमें से, फिर यहाँ जहाँ ये कटेगा वहाँ पे सेंटर लेना, वो लोहे वाला कंपास का लोहे वाला जो है ना सुई घुसाना यहाँ पे, तो इसको सेंटर लेना, रेडियस आधे से ज़्यादा लेना, तो यहाँ आर्क ड्रॉ करना, फिर इसको सेंटर लेके सेम रेडियस आर्क ड्रॉ करना, इसको ज्वाइन कर देंगे तो इसको ज्वाइन करना, ये आपका परपेंडिकुलर बनेगा। समझ में आया? तो आपका डी ऐसा बनेगा। सो सिमिलरली आपको यहाँ कंस्ट्रक्शन में कंपास से शो करना, और ये इतना घुचड़ मुचड़ होगा कि आपको बाद में कुछ पता ही नहीं चलेगा, आप करते जाइए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको शो करना पड़ेगा, तो मैं पहले ये कर देता हूँ आपको, मैंने जैसे बताया।
This is D, this point is D. अच्छा, अब यहां देखिए, ये इधर करो इधर करो कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या बोलना, taking circle through B C D, B C और डी के थ्रू एक सर्कल बनाना है। तो एक ऐसा सर्कल जिसमें जो बी सी और डी से गुजरे, आपको देखो ये पहली बात तो एक क्वेश्चन एग्जाम आएगा ही नहीं, आने का चांस बहुत कम, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात अगर आता है तो मैं आपको करा देता हूं, फिर बोलोगे सर आपने कराया नहीं था। इसमें ऐसा होगा कि ये कंप्लीट डायग्राम जब बन जाएगा, कंस्ट्रक्शन हो जाएगा, तो कोई बच्चा इसकी कॉपी नहीं कर सकता। Now B D C is a right triangle again, यहां तीन राइट ट्रायंगल है, A B D, B D C ये राइट ट्रायंगल है और एक खुद ए बी सी। अच्छा, अब इसको देखो, किसी भी ट्रायंगल के वर्टेक्स से गुजरे, ये मैं ए, दिस इज डी और C, how to draw the circle passing through three vertices, ये 90 डिग्री का। आप कोई दो साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करना, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जो आप करेंगे वो जो दोनों मिलेंगे, how to find the circle का, how to find the centre of the circle, ninth class पढ़ा था, जस्ट ड्रॉ द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है ना, दिस टू साइड। और ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां मिलेगा, इसका जैसे इसका है ना, एसी का करना है ऐसे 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 करना है ऐसा, ठीक है, और इसका करेंगे, इसका करेंगे ऐसे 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 ऐसे, तो आप ऐसे ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां मिलेंगे सर्कल का सेंटर होगा, उसको बोलेंगे, मैंने आपको छोटा सा वीडियो भेजा था, उसको बोलते हैं सरकम सेंटर, ठीक है। तो सरकम सेंटर एक राइट ट्रायंगल सरकम सेंटर हाइपोटेन्यूज पर लाई करता है। The circumcentre of right triangle lies और हाइपोटेन्यूज, ये चीज टीचर को पता होगी, टीचर को पता होगी, तो आप इसमें नकल नहीं कर सकते। तो ये डी 90 डिग्री है, तो बीसी के ऊपर आपका सरकम सेंटर पड़ेगा, यानी सर्कल का सेंटर पड़ेगा, ठीक है। आप एक काम करो, अभी कैसे भी कंपास लो, बीसी का मिड पॉइंट, बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करो, बाइसेक्ट ड्रॉ कर लो, और सीडी या बीडी का और कर लो, ठीक है। चलिए सीडी का और बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्ट ड्रॉ कर लो, मैं आपके सामने करके दिखाता हूं, करें। चलिए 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 चलो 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 चलो।
ये लो, ये BC का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर और CD का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर यहां मिला, इसका नाम दे दो O। This will be the centre of the circle. Now मैं स्लो मोशन बोल रहा हूं, टेकिंग O as centre. अब आप रेडियस OB ले लो, OC ले लो, OD ले लो, कुछ भी ले लो, ड्रॉ ए सर्कल, मतलब BC उसका हाइपोटेन्यूज, BC उसका डायमीटर बनेगा। ड्रॉ द सर्कल, ठीक है, बनाइए आप O को सेंटर लेके और OC जितना खोलो या OB जितना खोलो या OD जितना खोलो, आपका जो सर्कल है तीनों पॉइंट से गुजरेगा। समझ में आ रही है? ओके, तो बनाइए आप, बनाइए बनाइए, मैं भी बना देता हूं आपको, मैं तो बिना कंपास के बना रहा हूं, आप बनाइए कंपास को यूज करके। चलिए मैं कंपास लूंगा, आप बनाओ देखे, फिर अगला बताता हूं आपको। O को सेंटर लो, OB जितना मुंह खोलो उसका और फिर सर्कल बनाओ। ये लो, बनाया सर्कल ऐसा, taking O as centre, OB as radius, draw a circle which passes through BCD। अभी आपका कितना काम हो गया? ABC में right triangle where AB 6, BC 8, angle B 90, BD is perpendicular bisector of, BD is perpendicular from B on AC। अब D मिड पॉइंट है AC का, ये जरूरी नहीं है, ये नहीं हुआ, ठीक है। फिर a circle through BCD is drawn, इतना काम हो गया। कंस्ट-, अब देखो, construct tangent from vertex A to the circle. अब इस A से यहां पे टेंजेंट ड्रॉ करना है, ठीक है। तो अब बिल्कुल वैसा ही A से मान लो, अभी आप एक काम करो, just remember this circle, remember point A, और आप कुछ याद मत रखो, ठीक है। बाकी बन गया बन गया। आप स्टेप में क्या करेंगे, ये सेंटर इसका क्या ओ है ना, तो ओ ए को ज्वाइन कर दो, ज्वाइन ओ ए, तो मैं यहाँ ओ ए को ज्वाइन कर दूं, इसके लेके कर रहा हूं, ठीक है। कंस्ट्रक्शन आप लिख लेना, मैं फिर बाद में बोल दूंगा, स्लो मोशन में आप लिख लेना। तो मैं ओ ए को ज्वाइन कर रहा हूं, ओ ए ओ ए, ओ ए को ज्वाइन कर दिया। उसके बाद क्या करते हैं बताइए, ओ ए का मिड पॉइंट लिया जाता, मिड पॉइंट लिया जाता ओ ए का, ठीक है। अच्छा, मिड पॉइंट लिया जाता है तो ऐसे ऐसे करते हैं ना, अब वो कितना होगा I am not sure कि ऐसे होगा, ठीक है। बना दीजिए, बना दीजिए मिड पॉइंट लेके फिर एक सर्कल बनाते हैं ऐसा, मिड पॉइंट एम को, एम को सेंटर माना, अब आप कर सकते हैं। ओके, इसका मिड पॉइंट मैंने ऐसे ले लिया, ले लिया ऐसे घुमा दिया, ये एम हो गया पॉइंट इधर, ठीक है। M as centre, O M as radius है, सर्कल ड्रॉ किया है, ठीक है।
अब इतना circle बना, वो circle इसको यहां पे काटेगा, वो यहां से निकलेगा, ठीक है। ये ए बी सी हो गया, डी हो गया, और क्या करूं मैं, पी और क्यू कर दूं, ठीक है। इतना घुसर मुसर होगा आपको कुछ पता ही नहीं चलेगा। फिर join A P and A Q, join A P and A Q, A P and A Q join कर दो, ज्वाइन कर दो। A Q, Q and B same ही है, क्यू एंड बी सेम ही है, तो मैं इसको बी लिखूं, और ए बी ऑलरेडी ज्वाइंड है, ठीक है। तो आपका A P and A B are required tangents, are required tangents. अब स्लो मोशन में मैं आपको लिखवाता हूं, क्या करेंगे, पॉइंट आप स्टेप्स लिखना। पॉइंट नंबर वन में construct a right triangle ABC with given parameter. Slow motion में construct a right triangle ABC with given parameters. Okay, draw BD perpendicular to AC. Draw BD perpendicular to AC. Step number two. Step number three में क्या है, circle through BCD is drawn, ठीक है। Draw perpendicular bisectors of BC and CD. I repeat, draw perpendicular bisectors of BC and CD, which intersect each other at O. Bracket में डाल देना on BC, which intersect each other at O in bracket on BC. Fourth point में taking O as center, OC as radius, draw a circle. Bracket में डाल देना which passes through B C D. चार हो गया पांचवा पॉइंट। उसके बाद आपने क्या किया, आपने जो किया वही करने का। Join OA, join OA, then sixth में mid point M of OA is taken. I repeat, mid point M of OA is taken. Seventh में with M as center, OM as radius, draw a circle which intersects given circle या which intersect the previous circle at P and B, at P and B. फिर लिखना एट्थ स्टेप में लिखना join PA and BA. I repeat, eighth step लिखना join PA and BA. Okay, फिर नीचे लिख देना PA and BA are required tangent या AP and AB are required tangent. ये आपका स्टेप था, आप नोट कर लो, एग्जाम में आने का चांस इसका बिल्कुल नील। लिख लो इसको, कॉपी कर लो। डायग्राम ऐसा है कि इस डायग्राम की आपका दोस्त नकल नहीं कर सकता।
सेवंथ क्वेश्चन एक एक्टिविटी टाइप लग रहा है, मैं आपके लिए, और draw a circle with the help of a bangle. किताब वाले ने आपके साथ यानी लड़कों के साथ एक मजाक कर दिया है। आप एक चूड़ी की मदद से सर्कल ड्रॉ कीजिए, ठीक है ना। अब चूड़ी भाई देख लो, कर लो, ले लो, मांग लो किसी से। Take a point outside the circle, ठीक है। Construct the pair of tangents from this point to the circle. मैं आपको करा दूं, ये खुद कर सकते हैं। ये मैं एक चीज ले लिया, मैं आप इसको चूड़ी मान लीजिए, ठीक है, ओके कर दूं इसको, बिल्कुल आसान। ये लो चूड़ी, चूड़ी मजान देगी, लो कंगन मजान देगा, तो गाना याद आ रहा है, ठीक। सर्कल का सेंटर कहाँ, ये रहा, ठीक है, बिल्कुल आसान यार, ये तो क्या आपको सब पता है ना। This is centre O, take a point outside this circle. ये पॉइंट कहीं ले लिया आपने, ले लिया, ले लिया, पॉइंट ए ले लिया, पी ले लिया, पी ले लो। यहां से आपको टेंजेंट ड्रॉ करना है, ये आपको आता है। ज्वाइन दिस पॉइंट, ज्वाइन कर दो, मिला दो, मिला दिया, ठीक है। मिड पॉइंट ड्रॉ कर लो इसका, मिड पॉइंट एम पता कर लो, मुझे तो यहां लग रहा कहीं न कहीं, ठीक है। ऑलरेडी आपको आता ही है, स्टेप्स नहीं लिखवाऊंगा। With M as centre, O M as radius, circle is drawn कर दूं, ये लो, ये लो। अब इस बार तो बड़ी चूड़ी होनी चाहिए थी ना रे, कुछ लोचा हो गया, अच्छा नहीं बना, आप मेरे से अच्छा बनाएंगे। चलिए कुछ अच्छा बन गया, ठीक है। To intersect given circle at A and B, join P A and P B, join P A and P B. ये लो पी ए, नहीं पी ए, कोई अच्छी बात है। ये लो P A and P B are required tangent. Steps आप लिख लेना, ठीक है ना। स्टेप्स मैं फिर बोलूं। स्टेप नंबर वन, क्या क्या आपने, a circle with the help of a bangle is drawn, ठीक है, okay. A point, an external point P is taken. Number तीन क्या होगा, OP is joined. Number चार, mid point M of OP is taken. Number पांच में with M as center, OM as radius, a circle is drawn to intersect the previous circle at A and B.
Join P A and P B, ये हो गया छह नंबर। उसके बाद आना P A and P B R, P A and P B are required tangent, tangents. P A and P B हमारे वांछित स्पर्श रेखा है। मेरे प्यारे बच्चों, ये आपका चैप्टर 11, एक्सरसाइज 11.2 और चैप्टर 11 यही खत्म होता है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। See you in next video, till then bye bye.